Hello students, welcome to Vidya Institute. Differentiability of greatest integer function करेंगे। लास्ट वीडियो में मैंने आपको बताया था continuity of greatest integer function, तो आज हम डिफरेंशिएबिलिटी करेंगे। तो उसके लिए Greatest Integer Function के बारे में आपको पता होना चाहिए। मैं एग्जांपल से बता देता हूँ। 3.9, अगर हम कोई भी ऐसी नंबर रखते हैं जो इंटीजर नहीं है तो उसका आंसर आएगा जस्ट उससे पीछे वाले इंटीजर 3। मान लो माइनस के 3.4 है तो इससे जस्ट पीछे वाले इंटीजर माइनस फोर हो गई। लेकिन अगर ब्रैकेट के अंदर इंटीजर है तो आंसर इंटीजर ही आएगा क्योंकि इक्वल टू एक्स है। तो ये तो इसकी डेफिनेशन हो गई। अब हम डिफरेंशिएबिलिटी चेक करेंगे। उसके लिए आपको ये भी समझना जरूरी है कि दो केस बना लेते हैं पहले, फिर समझाता हूँ। सबसे पहले तो अगर हम x belongs to z लेंगे, z मतलब कोई भी एनी रियल नंबर, वो कोई भी number a belongs to z, तो इस पे हम कंटिन्यूटी या डिफरेंशिएबिलिटी कुछ भी चेक करते हैं तो हमें ये पता होना चाहिए limit x tends to a minus, मतलब लेफ्ट हैंड लिमिट कितनी होगी। तो लेफ्ट हैंड लिमिट होगी limit h tends to zero a minus h, और a minus H की वैल्यू होगी a minus one, क्योंकि किसी भी इंटीजर में से अगर हम कुछ भी स्लाइटली जीरो के इक्वल जो है वैल्यू माइनस करते हैं तो आंसर टू आएगा। थ्री में से हम h minus करेंगे तो टू आएगा, है ना। ऐसी अगर फाइव में से h minus करेंगे तो फोर, तो एक नंबर कम आ जाएगी हमारी। ऐसी अगर हम निकालेंगे राइट हैंड लिमिट तो हमारा जो एफ एक्स है वो आएगा a, क्योंकि अगर हम फाइव प्लस समथिंग करेंगे तो आंसर फाइव आएगा इस तरह से। तो ये हमारी L H L R H L equal नहीं है, तो ये कंटिन्यूस नहीं, तो पीछे बता चुके हैं। अब हम निकालेंगे डेरिवेटिव। तो लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव के लिए फॉर्मूला होता है limit h tends to zero f a minus h minus f a upon minus h. तो limit h tends to zero, a minus h मैंने ऊपर बताया ए माइनस वन आएगा, एफ ए का मतलब ए अपॉन एच, ए से ए कट गया, माइनस एच होता है सॉरी, तो ये आ गया माइनस से माइनस कट जाएगा वन अपॉन एच, यानी वन अपॉन जीरो, मतलब नॉट डिफाइंड आ गया लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव। अब हम निकालेंगे राइट हैंड डेरिवेटिव।
x equal to a पे, तो उसमें क्या होगा, limit h tends to zero a plus h minus f a upon h. तो a प्लस एच हमने बताया a, तो ये आ जाएगा हमारा जीरो, क्योंकि जीरो अपॉन कुछ भी हो जीरो होता है। तो left hand derivative not equal to right hand derivative, इसलिए जो हमारा Greatest Integer Function है is not differentiable at integral value, मतलब z, z के लिए नॉट डिफरेंशिएबल होगा। अब हम निकालेंगे Non Integral वैल्यू के लिए, यानी केस टू। अगर हमारा जो x है r माइनस जेड है ना, मतलब Non Integral वैल्यू, तो उसके लिए लिमिट अगर हमें लेफ्ट हैंड लिमिट निकालनी है तो वो कितनी होगी, a minus h. A minus h का मतलब a होगा। मैं एग्जांपल से आपको बता देता हूँ। मान लो इंटीग्रल वैल्यू नहीं है, थ्री पॉइंट फाइव सिक्स ऐसे कुछ भी है, इसमें से हम h माइनस करेंगे जो कि नियरली इक्वल टू जीरो है, तो आंसर हमारा थ्री आ जाएगा। तो इसलिए a माइनस एच की वैल्यू a होगी। और अगर हम निकालते हैं राइट हैंड लिमिट, तो a प्लस एच का मतलब भी a ही होगा। ये भी एग्जाम्पल से आप समझ सकते हो। थ्री पॉइंट सिक्स प्लस एच का मतलब थ्री पॉइंट सिक्स में थोड़ा सा कुछ ऐड किया हुआ जो नियरली इक्वल टू जीरो है, तो आंसर थ्री आएगा। तो लेफ्ट हैंड लिमिट और राइट हैंड लिमिट दोनों सेम होती है। तो अब हम लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव निकाल लेंगे, a minus h minus f a upon minus h, x equal to a पे लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव, तो a माइनस एच की वैल्यू a बताई है, एफ ए की भी a होगी, तो जीरो आंसर आ जाएगा। और अगर राइट हैंड डेरिवेटिव निकालते हैं तो यहाँ पे a प्लस एच आएगा, तो मैं डायरेक्ट कर देता हूँ, तो a प्लस एच की वैल्यू भी a होगी, अभी बताइए, एफ ए की भी a, ये भी जीरो। तो लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव और राइट हैंड डेरिवेटिव दोनों इक्वल होंगे, तो f x is differentiable at all non integral values. यानी आपको अब ये बात समझ में आ जानी चाहिए कि जो Greatest Integer Function है वो इंटीजर्स पे डिफरेंशिएबल नहीं होता, लेकिन Non Integral वैल्यू पे वो डिफरेंशिएबल और कंटिन्यूअस दोनों होता है। तो पीछे एक वीडियो में मैंने आपको ये क्लियर नहीं किया था कि इंटीजर्स पे होता है या नहीं होता, तो उसके लिए माफ़ी चाहता हूँ। अभी ये वाली वीडियो में आपको सब क्लियर हो गया होगा। Thank you very much.